तो अब तक तो हमने जितनी बातें की थी वो पॉलिटिक्स के हिसाब से, सोशल लाइफ के हिसाब से या इकोनॉमिक के हिसाब से बात की थी। अब जो ये सेक्शन है इसमें थोड़ा सा आपको एनर्जी के बारे में बताता चलूँ कि उसकी क्या साइंटिफिक डेफिनेशंस क्या हैं एनर्जी की। वो आ, कुछ चीज़ें ऐसे कनेक्शन हैं जो आम तौर पे इस्तेमाल नहीं होते, इस वजह से ज़्यादा ज़रूरी है कि उसको थोड़ा सा क्लेरिफाई कर दिया जाए। तो एनर्जी का जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल बड़ा मज़े का कॉन्सेप्ट है। जैसे आप देखें कि बाज़ ऐसे चीज़ें हैं जो कि बिल्कुल कोलोकियल हैं, जैसे लोग कहते हैं जी मैं बहुत थक गया हूँ या मेरे में बिल्कुल एनर्जी नहीं रही है, तो वो बिल्कुल सही है, साइंटिफिकली भी बिल्कुल सही है वो, लेकिन वो कोलोकियल एक्सप्रेशन है वो उसका। आ, या लोगों को एनर्जी बहुत ज़्यादा है, कुछ उन्होंने ज़्यादा कोई अच्छी बात हो गई या कुछ ज़्यादा निहारी ज़्यादा खा ली या कढ़ाई गोश्त ज़्यादा खा लिया तो बिल्कुल फुल ऑफ एनर्जी, लेकिन वो ज़्यादा खाने से फिर बैठ जाते हैं, वो उसकी बात उसकी वजह वजह दूसरी है। और उसका एक फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव भी है एनर्जी का, जो कि बहुत ही ज़्यादा फिज़िक्स से रिलेटेड है। अगर आपको अंदाज़ा हो कि फिलोसफी और फिज़िक्स कितनी ज़्यादा रिलेटेड है। एक एनर्जी एज ए सब्सटेंस, यानी एनर्जी एक चीज़, और एनर्जी एज ए वेव, हर चीज़ जो है ना, जैसे ये फोटॉन है जो लाइट के पार्टिकल्स हैं, इनका भी एक फाइनाइट मास है, लेकिन इनके जो ये जो है वो पार्टिकल तौर पे भी इस्तेमाल हो सकते हैं और पार्टिकल तौर से भी कंसीडर किया जा सकता है और वेव के तौर भी कंसीडर किया जाता है। ये बहुत पुरानी थ्योरीज हैं। तो उन दोनों को हम देखेंगे कि उसमें कनेक्शन क्या है, ठीक है। तो ये जैसे ये तस्वीरों में देखा है ना कि आप ये उल्टे हाथ वाली तस्वीर कोयला है, इसके अंदर कोयला में एनर्जी है, ठीक है। वो एनर्जी किस वजह से है? वो केमिकल एनर्जी, वो सब बात करेंगे केमिकल एनर्जी और उसकी, लेकिन केमिकल एनर्जी का मतलब ये कि पोटेंशियल एनर्जी है। पोटेंशियल एनर्जी, एनर्जी अपनी जो पोजीशन की वजह से जो एनर्जी होती है, उसके बारे में मैं तफसील से बताऊंगा कि क्या मतलब होता है उसका। और रा, राइट साइड पे जो तस्वीर है वो देखें कितना खूबसूरत से एक दरिया बह रहा है, और उसमें एनर्जी किस वजह से? उसमें काइनेटिक बहने की वजह से। आई कहाँ से एनर्जी? ओरिजिनली पोटेंशियल एनर्जी के पानी ऊपर था, ऊपर से नीचे आ रहा है, लेकिन जब वो नीचे आ रहा है ना तो वो जो चलना शुरू किया है उसकी वजह से उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये दो चीज़ें, पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी, इन दोनों का जो सारी एनर्जी, तकरीबन सारी एनर्जी इन दोनों के डेफिनेशंस के अंदर आ जाएंगी। तब देखें क्या क्या।
इसमें एनर्जी के अंदर क्या क्या होता है। तो उससे पहले कि हम पूरी एनर्जी को तफसील से देखें, थोड़ा सा उसके बारे में जान लें कि इनके क्या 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 क्वांटिटीज़ हैं जिसकी जिसको समझना ज़रूरी है एनर्जी को समझने के लिए। तो बुनियादी चीज़ जो है वो आपको सबको पता है, कोई इतनी बड़ी कॉम्प्लिकेटेड बात नहीं है। वेलोसिटी, रफ्तार कितनी है, कि दस मील फ़ी घंटे की रफ्तार से चल रही है या पचास मील फ़ी घंटे की रफ्तार से चल रही है, तो वो वेलोसिटी हुई। वो एक स्केलर, स्केलर का मतलब है कि जितना उसकी क्वांटिटी जो है ना, इसमें कोई नहीं बताया कि जी आप लाहौर से झंग जा रहे हैं कि लाहौर से मुल्तान जा रहे हैं, उसमें सिर्फ ये बताया कि आप पचास मील फ़ी घंटे की रफ्तार से जा रहे हैं, है ना। वो एक स्केलर क्वांटिटी, सिर्फ उसकी क्वांटिटी की मिकदार के हिसाब से। लेकिन वेलोसिटी जो है वो वेक्टर इस तरह से है कि स्पीड जो है वो दस मील फ़ी घंटे की है, वेलोसिटी कहते हैं दस मील फ़ी घंटा लाहौर से झंग, तो वो डायरेक्शन भी बता दी उसने कि इसकी वैल्यू कितनी है और डायरेक्शन कितनी है, फिर वो वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगी। हाँ, इन दोनों के झगड़े में हम नहीं पड़ेंगे, लेकिन इतना ज़रूर पता होना चाहिए कि स्पीड और वेलोसिटी में फ़र्क कितना है। अब उसके बाद एक्सेलरेशन देखें, आपको एक्सेलरेशन का भी पहले से अंदाज़ा होगा कि एक्सेलरेशन ये है कि जो आपकी वेलोसिटी है उसका चेंज, रेट ऑफ चेंज क्या है। जब भी रेट ऑफ चेंज की बात करते हैं इसका मतलब उसका टाइम से डिवीजन होना चाहिए। जैसे वेलोसिटी की यूनिट है मीटर्स पर सेकंड, तो एक्सेलरेशन की है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, कि किस तरह कितनी तेज़ी से वेलोसिटी चेंज हो रही है। तो एक्सेलरेशन का भी आपको फिजिकली तो अंदाज़ा है, लेकिन यूनिट्स जो है वो मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर के हिसाब से वो देखना चाहिए आपको। अब जो इम्पोर्टेंट सबसे चीज़ है वो ये है फोर्स। न्यूटन लॉ आपने पढ़े होंगे कभी, फोर्स जैसे भी अप्लाई करें उसका एक्सेलरेशन होता है। जो भी किसी चीज़ में भी फोर्स अप्लाई करें उसका एक्सेलरेशन होता है। ये बड़े बहुत ही यूनिवर्सल चीज़ है। लेकिन आप देखें अगर मैं इस चीज़ को पुश करूं या मैं किसी एक टेबल को पुश करूं तो टेबल तो शायद मूव ना हो, ये मूव हो जाएगी, ठीक है ना। तो फोर्स का ताल्लुक जो है एक्सेलरेशन से न्यूटन ने तो बता दिया, लेकिन उसने ये नहीं बताया कि ऑब्जेक्ट कौन सी है, ऑब्जेक्ट का रिलेशनशिप क्या है। उसके लिए जो ये है मास इसमें इंट्रोड्यूस करना पड़ता है, M, F equal to M A. Force is proportional to acceleration is Newton's law. Force जो एक्सेल जो प्रोपोर्शनैलिटी अगर उस साइन निकाल के इक्वल लगाए ना तो उसमें फिर मास लगाना पड़ता है, F equal to M A. तो ये force equal to M A जो है ये फिर उसकी यूनिट आ जाती है। अब, अब फिज़िक्स में एक बड़ी मज़ेदार बात यह है कि हर जो यूनिट होता है उनके नाम दिए होते हैं किसी बड़े फिजिसिस्ट के। तो फोर्स का जो यूनिट दिया है वो वन न्यूटन है। एक न्यूटन का मतलब ये होता है अगर एक किलोग्राम का वज़न उसकी एक्सेलरेशन एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो तो वो उसका जो फोर्स होगा वो एक न्यूटन के बराबर होगा, ठीक है ना। तो ये फोर्स हुआ। अब वर्क और एनर्जी जो है दोनों एक ही चीज़ है, दोनों में कोई वो नहीं है, फ़र्क नहीं है।
वर्क कहते हैं capacity of doing work, capacity of doing something, है ना, capacity of doing something. Doing क्या मतलब हुआ? अब अगर वापस जाएं फोर्स के ऊपर तो जो वो आपने न्यूटन देखा, उसको अगर आप एक न्यूटन फोर्स को अगर आप लगाएं किसी पे और वो एक मीटर मूव हो जाए, तो इसका मतलब ये कि आपने न्यूटन मीटर वर्क उसमें काम किया, उसका एक यूनिट बनाया, वो फिर उसको यकीनन पुराने एक अच्छे फिजिसिस्ट के नाम दिया जूल्स का, तो वो एक न्यूटन और एक मीटर जो है वो एक जूल्स के बराबर होता है। इसमें एक मज़े की बात यह है कि वर्क जो है वो सिर्फ उसी वक्त होता है जब कोई चीज़ मूव हो, है ना। अगर आप आप जाएं और ये किसी दीवार को धक्का देना शुरू करें तो दीवार तो नहीं हिलेगी, लोग भी कहेंगे पागल ही होए और आपको पैसे भी नहीं देंगे काम करने के। तो काम उस वक्त होता है जबकि चीज़ मूव हो, सिर्फ बैठे बैठ के सिर्फ पुश करें और कोई चीज़ मूव ना हो तो फिजिक्स के अंदर वो काम नहीं होता। तो इसका मतलब डिस्टेंस ज़रूर होना चाहिए, डिस्टेंस और उसको मीटर से न्यूटन से मल्टीप्लाई करें तो वो वर्क या एनर्जी में तब्दील हो जाता है। उसका यूनिट है जूल्स। उसके और भी बहुत सारे यूनिट हैं जो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि हर हर मुख्तलिफ चीज़ों के लिए वो मुख्तलिफ चीज़ें, जैसे आप कैलोरी इस्तेमाल करते हैं, कैलोरी भी एनर्जी की यूनिट है, जूल भी एनर्जी की यूनिट है, हॉर्स, फिर और भी चीज़ें हैं जो आपको दे, आप देखेंगे। फिर आखिरी चीज़ जो है वो पावर है। पावर का मतलब ये होता है rate of use of energy और rate of consumption of energy या rate of generation of energy, कि कितनी आप एनर्जी बढ़ा रहे हैं, कितनी आप एनर्जी यूज़ कर रहे हैं, वो वो पावर होता है। उसका आप देखें जो उसकी जो यूनिट है, उस पावर की unit joules per second, energy per second, how much energy is being used per second और how much energy is being produced per second. और वो भी एक मशहूर साइंसदान है जेम्स वाट के हिसाब से, तो उसका नाम एक जूल एक सेकंड में इस्तेमाल हो तो वो एक वाट के बराबर होता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं जो अपनी जहन में रखें, तो उसके बाद जो बाकी डिस्कशन होगा जो साइंस से ताल्लुक़ हुआ हुआ, लेकिन उतने ज़्यादा डीप डिस्कशन नहीं है, लेकिन कम अज़ कम ये यूनिट अगर सामने हो आपके पास तो वो, वो उन चीज़ों को समझने में आसानी हो जाएगी। जैसे मैंने बताया कि एनर्जी की बहुत सारी यूनिट्स और भी हैं, ये जैसे किलोवाट आवर है, ब्रिटिश थर्मल यूनिट है, फुट पाउंड है, जूल्स है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ये सारी चीज़ें एनर्जी की यूनिट्स हैं। सबसे बड़ा इसमें ब्रिटिश थर्मल यूनिट, जो एयर कंडीशनिंग वगैरह की चीज़ों की इस्तेमाल होता है ना, ये सब ब्रिटिश थर्मल यूनिट में होता है, क्योंकि वो बहुत बड़ी चीज़ें हैं। अब वो इलेक्ट्रॉन की अगर एनर्जी देखें ये घर के एयर कंडीशनिंग की एनर्जी देखें तो बहुत बड़ा फ़र्क है ना। तो इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी जो है वो एल ई वी में, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में करते हैं।
तो ये जो वर्क का मैंने आपको डेफिनेशन बताई, फोर्स टाइम्स डिस्टेंस, तो डिस्टेंस जो है वो बहुत ज़रूरी है इसके अंदर। और ये तमाम आपको मैंने सारी चीज़ें इस तरह से समझा दी कि यूनिट जितने एनर्जी के होते हैं दो सारे वो यूनिट, और जो सबसे इम्पोर्टेंट यूनिट है वो जूल्स का, जिसका हम ज़्यादातर इस्तेमाल करेंगे, लेकिन वो मुख्तलिफ़ लोग जो काम के हिसाब से मुख्तलिफ़ यूनिट के उसका इस्तेमाल होता है। आ, ये मैंने पहले भी आपको बता दिया। सिर्फ ये एक और इस सेक्शन की एक आखिरी चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि जो हमारे घर में जो पावर आता है ना, या पाकिस्तान में या कहीं भी, वो kilo watt hour, kilo watt hour, watt का मतलब energy divided by time, right. उसको अगर आप टाइम से मल्टीप्लाई करें तो किलो वाट आवर भी एनर्जी का यूनिट होता है। तो ये जो जो जैसे वापडा है, के ई एस सी वगैरह वाले जो आपको बिल करते हैं, वो किलो वाट आवर के दरमियान हिसाब करते हैं। जो आप यूनिट की बात करते हैं ना कि इतना आठ रुपये का यूनिट, पाँच रुपये का यूनिट, वो किलो वाट आवर के हिसाब से है। तो वो एनर्जी का यूनिट है, पावर का यूनिट नहीं है। तो इनका फ़र्क जो है दोनों के दरमियान ज़रा उसको अच्छी तरीके से समझ लें।